हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है SOL Solution। मैं चंदन कुमार हाजिर हूं आप सभी के सामने अपनी एक और नई वीडियो के साथ। सो गाइस, आज की इस नई वीडियो में हम बात करेंगे समानता और स्वतंत्रता के बीच में क्या संबंध है इसके बारे में। आज की ये नई वीडियो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो मास्टर ऑफ political science के स्टूडेंट्स हैं या फिर वे सभी स्टूडेंट्स जो graduation में या Post grajuation में राजनीतिक सिद्धांत को एज अ सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं और भाई उनको समानता और स्वतंत्रता दोनों टॉपिक्स को पढ़ना है। तो भाई आप अपने किसी भी ईयर का क्वेश्चन पेपर उठा के देख लीजिए, पहले शिफ्ट का या दूसरे शिफ्ट का, आपको ये क्वेश्चन मोस्टली देखने को ज़रूर मिलेगा। आज हम बात करेंगे समानता और स्वतंत्रता के बीच में क्या संबंध है। पहली बात आप ये समझिए कि इस क्वेश्चन को आप लोगों के एग्जाम में किस तरीके से पूछा जाता है। तो भाई पहला टाइप आपका सिंपली यही रहने वाला है कि भाई समानता और स्वतंत्रता के बीच में क्या संबंध है, क्या संबंध नहीं, इसको बताइए। तो भाई अगर ये क्वेश्चन आए तो आप डायरेक्टली लिख देंगे। दूसरा क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में इस तरीके से पूछता है कि भाई क्या समानता और स्वतंत्रता एक दूसरे से पूरक हैं। भाई ये भी बहुत लॉन्ग क्वेश्चन आता है, इसके बारे में हम अलग से बात करेंगे, लेकिन है ये इसी क्वेश्चन का पार्ट। अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन ये पूछा जाता है समानता और स्वतंत्रता के बीच में क्या संबंध है, तो भाई ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है और आप लोगों को समझ जाना है कि भाई काफ़ी तेज़ी से लिखना है अगर आप ये क्वेश्चन अटेंड कर रहे हो। दूसरा क्वेश्चन इसी में इस तरीके से भी बनता है कि भाई क्या समानता और स्वतंत्रता एक दूसरे से विरोधी हैं। तो भाई ये दो अलग-अलग क्वेश्चंस हैं और इन दोनों के अलग-अलग तर्क हैं। और हम बात करें relation between equality and liberty, समानता और स्वतंत्रता के बीच में जो संबंध की है, जब हम इन दोनों को पढ़ेंगे समानता और स्वतंत्रता एक दूसरे से पूरक कैसे हैं और समानता और स्वतंत्रता एक दूसरे से विरोधी कैसे हैं, तभी हमें कंप्लीट ये पता चल पाएगा कि भाई समानता और स्वतंत्रता के बीच में क्या संबंध है, क्या संबंध नहीं है। तो चलिए गाइस आज की अपनी इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। अगर आप लोगों को इस वीडियो से कोई भी वैल्यू मिले तो आप लोग हमारे टेलीग्राम ग्रुप्स में जरूर जुड़ें। अपने कोई भी सुझाव हो तो आप हमें, हमें Instagram पर फॉलो करके शेयर कर सकते हैं, अपने डाउट्स हमें पूछ सकते हैं। चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहली बात यहाँ पर यह है कि भाई समानता और स्वतंत्रता, ये क्वेश्चन आपके मन में आएगा या पेपर में भी आएगा तो आपको किस तरीके से लिखना है। तो भाई इस बात का उत्तर इस बात से निर्भर करेगा कि समानता और स्वतंत्रता को हम किन अर्थों में पढ़ रहे हैं। अगर हम देखें स्वतंत्रता और समानता तो वो एक दूसरे से पूरक भी है और एक दूसरे से विरोधी भी है। ये अलग-अलग तरीके के जो विद्वान हैं, दार्शनिक हैं, जितने भी लेखक रहे, सिद्धांत शास्त्री रहे, उन्होंने अपने अकॉर्डिंग अपने अनुसार स्वतंत्रता और समानता के अर्थ निकाले हैं। तो हम अलग-अलग बात करेंगे। सबसे पहले हम ये बात करेंगे कि भाई समानता और स्वतंत्रता एक दूसरे से विरोधी कैसे है, और इसके बाद फिर हम ये बात करेंगे कि भाई समानता और स्वतंत्रता जो है वो एक दूसरे से पूरक कैसे हैं। तो चलिए सबसे पहले हम ये बात करते हैं equality and liberty oppose to each other, यानी विरोधी कैसे हैं। तो भाई इसमें कई सारे विद्वान हैं, उनके अपने अपने तर्क हैं, कई सारे लेखक हैं, दार्शनिक हैं, इनके अपने अपने तर्क हैं। तो सबसे पहले लॉर्ड एक्टन है, इनका कहना है कि जहाँ पर भी आपको एक शब्द मिले समता या समानता तो आप समझ जाएंगे कि सिमिलर मीनिंग है। तो लॉर्ड एक्टन कहते हैं कि भाई हमने समानता स्थापित करने की लालसा में हमने क्या किया, स्वतंत्रता को निराशा में बदल दिया या स्वतंत्रता का हमने गला घोट दिया है। ये किसका कहना है? ये लॉर्ड एक्टन का है कि हम समानता स्थापित करने के चक्कर में हम क्या कर रहे हैं, स्वतंत्रता को बिल्कुल फॉरगेट कर देते हैं, हम बिल्कुल भूल जाते हैं। लॉर्ड एक्टन और दूसरे राइटर हैं जूलियस हेक्सले। इन दोनों विद्वानों का कहना है कि भाई जो स्वतंत्रता है वो समानता जो है एक दूसरे से विरोधी है, यानी समानता और स्वतंत्रता दो अलग-अलग चीज़ होती है और दोनों एक दूसरे से विपरीत है। कई बार हम समानता लाने के चक्कर में स्वतंत्रता को भूल जाते हैं, स्वतंत्रता के सिद्धांत को ही हम बिल्कुल नकार देते हैं। दोनों राइटरों का नाम याद रखना है आपको, पहला लॉर्ड एक्टन और दूसरा आपका जूलियस हेक्सले। इन दोनों का क्या कहना है आपको ध्यान रखना है कि भाई संपत्ति का जो अधिकार है ये जीवन की सुरक्षा के बाद में दूसरे नंबर पे एक ऐसा अधिकार है जो ह्यूमंस के लिए, जो मनुष्य के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उनका कहना है कि हर एक व्यक्ति को कोई भी कार्य करता है, जैसे कोई भी व्यक्ति कोई भी कार्य करता है, जैसे कोई व्यक्ति व्यापार करता है तो उसे पूरी उसकी व्यापार करने की छूट होनी चाहिए। कोई व्यक्ति है वो किसी वस्तु का उत्पादन करता है तो उसे उसे मनमानी कीमत पर बेचने देने का अधिकार होना चाहिए। अब आप बोलोगे भाई ऐसा क्यों भाई, मजदूरों के साथ में उन्हें समझौता नहीं करना चाहिए, ना ही व्यापारियों को और ना ही वस्तुओं के निर्माताओं को। अब आप बोलेंगे ऐसा क्यों, क्योंकि इनका कहना है कि भाई एक वस्तु जो है वो कैसे कैसे उसका सामान खरीदा जाता है, कितना उसका इंपोर्ट लगता है, कितना गवर्नमेंट को टैक्स देना पड़ता है और कितना उसको पूरी की पूरी उस इंडस्ट्रीज़ को लगाने के लिए उसका जो भी खर्च आता है, जिसे हम सरप्लस के रूप में देखते हैं, ये सिर्फ और सिर्फ कौन जानता है, ये मिल मालिक ही जानता है। इसीलिए व्यक्तियों के लिए क्या होना चाहिए कि भैया व्यक्तियों को पूरी छूट होनी चाहिए कि वो अपने वस्तुओं का उत्पादन करें, उसे अपने मनमानी कीमत पर बेचें। मजदूरों के साथ समझौता करना उनका कार्य नहीं है। अब देखो यहाँ पर क्या है कि भी ये सब व्यक्ति, ये व्यक्ति का निजी मामला है कि कोई वस्तु है, अगर मैं किसान हूँ, अगर मैं कोई चीज़ अपने खेत में बो रहा हूँ तो मैं उसमें कितनी मेहनत कर रहा हूँ ये गवर्नमेंट को थोड़ी पता चलेगा। गवर्नमेंट उस पर क्यों प्रतिबंध लगाए, गवर्नमेंट उस पर क्यों टैक्स लगाए, तो ये मैं तय करूँगा कि भाई मैं उस व्यक्ति, मेरी उस पर कितनी मेहनत लगी है, कितनी पूंजी लगी है, क्या लगी है, इस हिसाब से मैं क्या करूँ, उस पर, उस पर जो भी कीमत है वो क्या करूं, निर्धारण करूं। उस पर कानून का कोई भी प्रतिबंध यानी सरकार का कोई भी प्रतिबंध उचित नहीं है। यदि समानता स्थापित करने की चाह में राज्य ने इन मामलों में हस्तक्षेप किया तो भाई हमारी स्वतंत्रता तो चली ही जाएगी, हमारी आज़ादी तो चली जाएगी। जैसे फॉर एग्जांपल के तौर पे कई बारी कई वस्तुएं जो हैं वो महंगी बिकती है और महंगी बिकने के कारण क्या होती है, सरकार जो है इन मामलों में हस्तक्षेप करती है।
इससे क्या होता है, व्यक्ति की स्वतंत्रता का हनन होता है। जैसे फॉर एग्जांपल के तौर पे कोई एक वस्तु है, उसमें कितनी लागत लगती है, कितनी मेहनत लगती है, ये सरकार को नहीं बल्कि उस व्यक्ति के मालिक को पता होता है, या उस व्यक्ति जो निर्माण कार्य कर रहा है ये उसको पता होता है। लॉर्ड एक्टन और जूलियस हैक्सले जैसे विद्वानों का ये कहना है कि ये हमारा लक्ष्य होना चाहिए कि भाई स्वतंत्रता बनी रहे, स्वतंत्रता क्या रहे, बनी रहे, और हमें समानता को सिद्धांत को छोड़ देना चाहिए। और सरकार के लिए भी यह ज़रूरी है कि वो सभी के बीच में हस्तक्षेप ना करे। सरकार के लिए ये ज़रूरी है कि वो सबकी स्वतंत्रता की रक्षा करे, हर किसी को स्वतंत्रता रहे ताकि हर एक व्यक्ति अपनी योग्यता के अनुसार आगे बढ़ सके। अगर हम ऐसा करेंगे, सभी व्यक्तियों को एक जैसा बनाने की कोशिश करेंगे, तो कुछ लोग ऐसे होते हैं जो योग्य होते हैं, तेज़ होते हैं, वो ऐसे लोगों, ऐसे समय में ऐसे लोगों के साथ अन्याय होगा। सो स्टूडेंट्स, एक एग्जांपल लेते हैं, जैसे कोई भी एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम है, वहाँ पर अगर हम देखें कि अगर वहाँ पर भी हम समानता लाने की कोशिश करेंगे, एक ही जैसे पद के लिए हम एक जैसे एग्ज़ाम ले तो तो ठीक है, लेकिन एक ही जैसे पद के लिए अगर हम अलग-अलग एग्ज़ाम ले, ठीक है, अलग-अलग योग्य व्यक्ति से स्क्राइब कैंडिडेट है जैसे कोई एग्जाम्पल समझना, उसको भी हम औरों की तरह करें तो ऐसा नहीं होगा। हम समानता, हमें सबकी स्वतंत्रता का हमें ध्यान रखना होगा और कौन व्यक्ति कितना योग्य है इस बात में हमें ज़रूर ध्यान देना होगा। इसके साथ ही जो हेक्सले हैं ये कहते हैं free but unequality should be our motto, यानी हमें फ्री तो रखना चाहिए पर हमें इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए कि भाई अनइक्वालिटी भी अगर की जा रही है तो वो व्यक्ति के साथ में भेदभाव नहीं होगा, क्योंकि वहाँ पर स्वतंत्रता की बात आ जाती है। कई ऐसे ही हम देखते हैं समकालीन लेखक हैं जैसे आइजिया बर्लिन है या फ्रेडरिक हैयक है, इन और इसके साथ साथ मिल्टन फ्रीडमैन भी है। इन सब की धारणा है कि भाई वितरणात्मक न्याय जो है, जैसे जॉन रॉल्स ने सिद्धांत दिया था वितरणात्मक न्याय का जो सिद्धांत था, इसके छलावे में आकर हमें हमें प्रतिभाशालीन जो लोग हैं उनकी स्वतंत्रता का गला नहीं नहीं दबाना चाहिए। यानी हम क्या ना करें, हम जैसे वितरणात्मक न्याय में जॉन रॉल्स ने क्या था कि समाज में हम पहले सबको क्या करेंगे, स्वतंत्रता दे देंगे, जो लोग अपना विकास नहीं कर पाएंगे तो भाई ऐसे व्यक्तियों के लिए क्या किया जाएगा, भाई ऐसे व्यक्तियों के लिए कुछ स्पेशल किया जाएगा, यानी उनको कुछ खास विशेष अधिकार दिए जाएंगे। तो ये कहते हैं कि ऐसा विशेष अधिकार नहीं होना चाहिए, क्योंकि जो भी व्यक्ति आगे अपनी योग्यता के अनुसार आए हैं तो भैया वो तो बहुत मेहनत करके आए, लेकिन अगर हम किसी को विशेष अधिकार दे देंगे तो भाई इससे क्या होगा, बाकी अन्य व्यक्तियों की जो स्वतंत्रता है वो कहीं ना कहीं बाधित होगी। इन्होंने आगे ये भी कहा कि जिन्हें चलने के लिए बैसाखियों का सहारा है, उसे हम, जिसे ऐसे व्यक्ति जिन्हें चलने के लिए बैसाखियों का सहारे की ज़रूरत पड़ती है, उसे हम खुले आसमान में उड़ता हुआ नहीं छोड़ सकते बाकी पंछियों की तरह। ये एक एग्जाम्पल था, इन्होंने ये कहा है। इन लेखकों ने स्पर्धा और मुक्त बाजार का गुणगान किया है। इन्होंने कहा है कि व्यक्तियों के बीच में अधिक से अधिक स्वतंत्रता होनी चाहिए और उसमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रतिस्पर्धा हो, मुक्त बाजार रहे, हर एक व्यक्ति उसके अंदर फ्री है, वो व्यापार करना चाहे व्यापार कर सकता है, हर एक व्यक्ति जो है वो अपने अनुसार क्या कर सकता है, अपने वस्तुओं को बेच सकता है। इन्होंने मुक्त बाजार का गुणगान किया है और इनके अनुसार संपत्ति पर अगर आपका ज़्यादा से ज़्यादा अधिकार है तो आप ज़्यादा स्वतंत्रता हो। अन्य व्यक्तियों के कारण में अगर आप लोगों से आपकी स्वतंत्रता छीनी जा रही है तो इसका मतलब ये है कि भैया आपके ऊपर क्या है, समानता का छलावा के तहत आपका अधिकार जो है आपसे छीना जा रहा है। इसी तरीके से मिल्टन जो फ्रीडमैन है, इनका क्या कहना है, ये स्पष्ट रूप से कहते हैं कि भाई राजनीतिक स्वतंत्रता अनिवार्य शर्त है, जबकि आर्थिक आज़ादी जो है ये व्यक्तियों के पास में होनी चाहिए। आप सबको राजनीतिक स्वतंत्रता दे दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, सबकी वोटों की कीमत एक बराबर कर दीजिए, पर लोगों के पास में अपने आर्थिक आज़ादी होनी चाहिए। ताकविल ताकविल इनका क्या कहना है, इनका कहना है कि लोकतंत्र विशेषकर अमेरिका गणतंत्र की सराहना की राजनीतिक क्षेत्र में समानता, बालिक मताधिकार उसको उचित नहीं ठहरा है। इन्होंने एक एग्जाम्पल दिया है, इन्होंने कहा है कि भाई बहुत सारे देश ऐसे हैं जहाँ पर क्या है, हमने लोकतांत्रिक व्यवस्था अमेरिका को देख के अपना तो ली, हमने अमेरिका को देखकर लोकतंत्र अपना तो लिया, परंतु हर एक समाज में बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो बहुत बड़ा समूह होता है उनका, वो अल्प, और कुछ ऐसे होते हैं जो अल्पसंख्यक होते हैं। हमेशा ज्ञानी जो व्यक्ति होते हैं वो थोड़े से होते हैं समाज में, मजदूर, किसान, ऐसे व्यक्ति जिनके पास में अपना समय नहीं है, ऐसे बहुत सारे व्यक्ति होते हैं, उन सभी को हम बालिक समान मताधिकार दे देते हैं। इससे क्या होता है, गलत सरकार चुनी जाती है। कई बार हम देखते हैं हमारे यहाँ पर मजदूर किसान क्या है, उन्हें राजनीति के बारे में ज़्यादा ज्ञान नहीं होता और वो अपने वोट को कई बार बेच देते हैं। और कई बार हम ये देखते हैं कि उनकी राजनीतिक समानता की वजह से बहुत सारे लोगों की जो स्वतंत्रता थी, सबको आपने एक जैसे वोटिंग राइट्स दे दिए, क्या फ़ायदा हुआ। बहुत से जो अमीर लोग थे उन्होंने चुनाव प्रचार में क्या करा, बहुत सारा जो योग्य भी नहीं है वो भी चुनाव में खड़े हो जाते हैं और बहुत सारा पैसा खर्च करके लोगों को खरीद कर उनका वोट खरीद लेते हैं। इससे योग्य व्यक्ति की जो प्रतिभा होती है वो नष्ट हो जाती है। योग्य व्यक्ति जिन भी कैंडिडेट्स को चुनता है सोच समझकर, ऐसे व्यक्ति कभी भी चुनाव में नहीं जीत पाते हैं। तो यही चीज़ इन्होंने इसके बारे में भी बताने का प्रयास किया है। तो भाई ये पॉइंट ये थे जो इन्होंने ये बताया कि भाई जो राजनीतिक सिद्धांत के अंतर्गत कि भाई समानता और जो स्वतंत्रता है वो एक दूसरे से विरोधी हैं, हमें समानता और स्वतंत्रता जो है वो एक दूसरे से अलग ही रखना चाहिए, हमें एक दूसरे में इसको मिक्स नहीं करना चाहिए। इनका ये कहना है समानता और स्वतंत्रता दो अलग अलग चीज़ है, समानता की वजह से स्वतंत्रता हमेशा छीनी जाती है। ठीक है, बहुत कंप्लीट वे में कह दिया हमने। अब हम बात करेंगे समानता और स्वतंत्रता एक दूसरे से पूरक है, यानी वो पॉइंट्स के बारे में हम बात करेंगे जिन पॉइंट्स से हमें ये पता चलता है कि समानता और स्वतंत्रता एक दूसरे से पूरक है, यानी एक सिक्के के दो पहलू हैं, एक के बगैर दूसरा अधूरा है। तो भाई ये क्वेश्चन अलग से भी आपके एग्जाम में आता है, तो ये इसका इंट्रोडक्शन इस तरीके से लिखना है। अगर संबंध पूछता है तो आपको वहां से लिखना है, अगर इस तरीके से पूछता है तो आपको पूरा यहाँ से लिखना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो लोग समानता और स्वतंत्रता को परस्पर विरोधी समझते हैं, यानी जो हमने अभी तक पढ़ा, इनका कहना है जो समानता और स्वतंत्रता को पूरक समझते हैं, वो कहते हैं वह थोड़े से लोगों की स्वतंत्रता को ध्यान रखते हैं और इसकी वजह से समाज में बहुत सारी आर्थिक विषमता है जो कि समानता के बगैर ख़त्म ही नहीं हो सकती। समाज में ढेर सारे बहुत सारे ऐसे लोग हैं, समाज में ऐसे बहुत सारे लोग हैं जहाँ पर बहुत ज़्यादा विषमता पाई जाती है, जहाँ पर धर्म के नाम पर लोगों के साथ में एक दूसरे से हीन समझा जाता है, दूसरों को एक दूसरे को विरोधी समझा जाता है, जहाँ पर महिलाओं को पुरुषों से बहुत कम अधिकार हैं, एक वर्ग दूसरे वर्ग का शोषण करता है, तो वहाँ पर अगर हम सबको स्वतंत्रता दे देंगे तो ऐसे लोगों को अधिकार कैसे मिलेगा, महिलाएं समान कैसे होंगी, समाज में वो हरिजन वर्ग जिसका सदियों से शोषण होता आया है, या वो मजदूर क्लास जिसका हमेशा पूंजीवादी वर्ग के अंदर, पूंजीवादी समाज के अंदर पूंजीवादी जो लोग हैं, अमीर लोग हैं, वो हमेशा उनका शोषण करते हैं, तो वो समाज में अपनी स्वतंत्रता कैसे कायम करेंगे। इसीलिए ऐसे विद्वान कहते हैं कि समाज में सिर्फ स्वतंत्रता ही देने से हम लोगों का विकास नहीं कर सकते। हमें क्या करना होगा, समाज के जो अधिकांश लोग जो है अपनी विकास की जो जो उनको आवश्यकता है, जो जो चीज़ों की आवश्यकता है, हमें इसका ध्यान रखना होगा और ज़्यादातर लोगों को एक जैसी सुविधाएं देनी होगी ताकि समाज में जो खाई है उसको हम कम कर सकें। समाज में जो बहुत सारी हमारे सामने समस्याएं मौजूद हैं भेदभाव से संबंधित, उसको हम ख़त्म कर सकें। अब इन्होंने आगे चल के ये बात भी कहा है कि भाई हमें तीन बातों पे ध्यान देना होगा, तभी हम स्वतंत्रता और समानता दोनों स्थापित कर सकते हैं और दोनों एक साथ चल सकते हैं। तो सबसे पहली बात, यहाँ पर सभी लोगों को अवसरों की समानता होनी चाहिए, यानी इक्वली सबको अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए। दूसरी बात, सभी लोगों के लिए सामाजिक समानता होनी चाहिए, यानी सोशली समाज में सभी लोगों को इक्वल समझा जाए। और अगर हम अगली बात करें तो कानून के समक्ष समानता होनी चाहिए, जिसके तहत यह है कि इक्वलिटी बिफोर द लॉ. यहाँ पर अगर हम देखें पूंजीवादी समाज में ऐसा नहीं होता, बहुत सारे अमीर लोग होते हैं जिनके लिए कानून और गरीब लोगों के कानून होते तो कानूनी रूप से बराबर है, परंतु हमें ऐसा रियल में दिखता बिल्कुल भी नहीं है।
अतः हम ये कह सकते हैं समानता जो है वो स्वतंत्रता का शत्रु नहीं है। अगर हमें रियल में समाज में प्रत्येक व्यक्ति की स्वतंत्रता की रक्षा करनी है तो हमें पहले समानता भी लानी होगी, तभी हम स्वतंत्रता को ला सकते हैं। अगर हम देखें कुछ एक, अगर हम सबको स्वतंत्रता दे दें तो हमारे समाज में हमेशा कुछ ऐसे प्रभावशाली वर्ग होते हैं, जैसे घर में पुरुष होते हैं वो महिलाओं को अधिकार नहीं देते, तो महिलाओं को आप कैसे आगे आप उनकी भागीदारी को सुनिश्चित करेंगे। ऐसे ही हर एक ग्रामीण समाज में कुछ प्रभावशाली वर्ग होते हैं, वो भी ऐसा ही करते हैं। शहरों में पूंजीवादी वर्ग होते हैं जो निम्न वर्ग के लोगों को आगे नहीं बढ़ने देते। तो इसी तरीके से हम ये कह सकते हैं समानता और स्वतंत्रता एक दूसरे से पूरक है। जब हम समानता लाएंगे तभी लोगों की स्वतंत्रता की भी रक्षा होगी, ये हम कह सकते हैं। चलिए हम एक एक करके सभी पॉइंट्स के बारे में बात करेंगे। सबसे पहली बात यहाँ पर ये पहला पॉइंट है आपका कि भाई आर्थिक समानता के बिना राजनीतिक स्वतंत्रता जो है वो निरर्थक है, या हम ये कह सकते हैं वो किसी काम की नहीं है। पॉलिटिकल लिबर्टी जो है वो मीनिंगलेस है विदाउट इकोनॉमी इक्वलिटी, अगर हम आर्थिक रूप से लोगों को समान नहीं बना पाते हैं तो। तो यहाँ पर क्या देखेंगे कि भाई नागरिकों को हम राजनीतिक रूप से अधिकार देते हैं, सबको वोट देने का अधिकार है, सबको भाई चुनाव में प्रतिनिधि के रूप में खड़े होने का अधिकार है, पर एक्चुअल में ऐसा होता है क्या? एक्चुअल में ऐसा हमें दिखाई बिल्कुल भी नहीं देता कि लोकतंत्र सिर्फ स्थापित हो जाने से हम ये नहीं देखते कि लोगों का शोषण खत्म हो जाता है। लोगों का शोषण लोकतांत्रिक समाज में भी बराबर होता है जैसे राजतंत्र या तानाशाही में होता है। इसमें क्या हम देखते हैं कि कुछ एक खास वर्ग के लोग यानी अमीर पूंजीपति लोग वही शासन व्यवस्था में आते हैं, गरीब हमेशा दरिद्र बना रहता है। तो इसीलिए सिर्फ हम वोट देने का जो अधिकार है सिर्फ वही दे दें तो ऐसा नहीं है कि लोगों की समस्याएं खत्म हो जाएगी। समाज में बहुत बड़ा वर्ग आज भी ऐसा है जो भूखा है, दरिद्र है, उसका जीवन ऐसे ही बीत रहा है। सिर्फ राजनीतिक, अब फॉर एग्जांपल के तौर पे हमारे देश में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्हें ढंग से खाना नसीब नहीं होता, जो ढंग से अपने मियाँ बीवी दोनों वर्क तो करते हैं पर अपने बच्चों को अच्छी एजुकेशन नहीं दे पाते। तो भाई ऐसे में उन्हें राजनीतिक समानता दे के हम या राजनीतिक स्वतंत्रता दे देंगे तो इसका कोई फ़ायदा है? राजनीतिक रूप से हम समान बना दें हम लोगों को फ़ायदा है? कोई फ़ायदा नहीं। हमें इकोनॉमी के रूप से भी लोगों को समान करना होगा। ऐसे ही हमारे हॉब्सन जो है उनके शब्दों में वो कहते हैं कि भाई थोड़ी, यहाँ थोथी नहीं है ये थोड़ी है, थोड़ी सी स्वतंत्रता का क्या लाभ जो उन लोगों की भूख प्यास ना मिटा सके। ठीक है, तो ये बात कहते हैं कि उस स्वतंत्रता का क्या लाभ जो लोगों को अपने अधिकारों को यानी वोटों को ही बेचना पड़ जाए। जब ज़्यादातर लोग समाज में गरीब हैं तो थोड़े से धनी वर्ग ही हमेशा क्या करते हैं, गरीबों का वोट खरीद लेते हैं और जब भी, भी प्रचार के साधनों में क्या करते हैं, प्रचार, चुनाव प्रचार करते हैं और विधानसभाओं में पहुंच जाते हैं और हमेशा ऐसी नीतियां, ऐसी पॉलिसीज बनाती है जो सिर्फ उनको फ़ायदा पहुंचाती है। गरीब हमेशा गरीब ही रहता है।
इसके फलस्वरूप विधानमंडल में आम लोगों को प्रतिनिधित्व कभी मिलता ही नहीं है, वो सिर्फ हमेशा वोटिंग ही करते हैं, वोट ही डालते हैं। इसीलिए प्रत्येक व्यक्ति के लिए हमेशा ये ज़रूरी है कि भाई वो न्यूनतम आवश्यकता की पूर्ति के लिए कम से कम उसके पास में कुछ पैसे होने चाहिए जिससे वो अपना गुजर बसर कर सके। समाज में आज भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अभाव का जीवन जीते हैं। सभी को समय से भोजन, वस्त्र, आवास, सुविधाएं ये सब प्राप्त ना हो तो ऐसी राजनीतिक स्वतंत्रता का क्या फ़ायदा। जब लोग अपने वोट्स को बेच रहे हैं तो उस वोट्स को, उस वोटिंग राइट्स को उनको दे के भी क्या फ़ायदा। ये तो अमीरों ने क्या कर लिया, एक साधन बना लिया कि भैया लोग हमारा कभी सत्ता को, हमारी सत्ता को कभी चुनौती भी नहीं दे सकते और हम हमेशा वोटिंग करके हम क्या करेंगे, चुनाव में आ भी जाएंगे। दक्षिण अफ्रीका में अश्वेत राजनीतिक प्रक्रिया, मतलब अगर हम दक्षिण अफ्रीका में भी बात करें तो गोरे लोग जो है उनको पहले अधिकार था, काले लोगों को बेशक से वहाँ पर वोटिंग राइट्स मिल गया है, परंतु वहाँ पर आर्थिक समानता अभी भी उनसे कोसों दूर है। आर्थिक समानता के बगैर वहाँ पर आज भी जो श्वेत लोग हैं वही राजनीति पर पूरी तरीके से या प्रशासनिक सेवाओं पर श्वेत लोगों का ही वर्चस्व है। आज श्वेत लोग जो है आज भी वहाँ पर गरीबी रेखा से नीचे हैं और गोरे असंख्य जो है भव्य इमारतों में रहते हैं। इसके साथ साथ जो लास्की हैं इनका कहना है कि जिस समाज में धनी और निर्धन मौजूद है वह हमेशा समाज क्या होगा, दो वर्गों में बटा होगा। एक वर्ग हमेशा क्या करेगा, दूसरे वर्ग का शोषण करेगा। समाज में रोजगार देना है तो जनता के जीवन स्तर को हमें ऊंचा उठाना होगा और जो महंगाई है उसे नियंत्रण करना होगा और कारखानों में पैदा होने वाले जो भी वस्तु है उन सब के जो भी मजदूर उन वस्तु उन वस्तुओं को निर्माण करते हैं उन्हें भी क्या है कि काफ़ी हद तक उन्हें क्या करना होगा, उन्हें पैसे या उनके जो भी सैलरी के रूप में उन्हें मिलता है उसे हमें बढ़ाना होगा, तभी हम ऐसे ही समाज में समानता ला सकते हैं। नहीं तो राजनीतिक स्वतंत्रता दे दें तो इसका कोई भी लाभ नहीं है। अब ध्यान रखना है, पेरेटो नाम का एक विद्वान है, प्लेटो नहीं है, पेरेटो है, ध्यान रखना है। पेरेटो ने तो ये तक कहा कि समाज में जिस वर्ग का थोड़ा ऊंचा उठने के लिए धनी वर्ग से संपत्ति, अगर मतलब समाज में ऐसे वर्ग अभी भी मौजूद है जो जो धनी लोग गरीबों की संपत्ति कभी भी छीन सकते हैं, उनसे उनके आवाज़ छीन सकते हैं, तो ऐसे समाज में कभी भी स्वतंत्रता का कोई मोल ही नहीं हैगा वहाँ पर। चलिए स्टार्ट करते हैं। सेकंड पॉइंट है आपका, आर्थिक समानता के बगैर जो है सामाजिक शोषण कभी भी समाप्त नहीं किया जा सकता, यानी जो एक्सप्लॉयटेशन है कैन नॉट बी स्टॉप, यानी उसको स्टॉप नहीं किया जा सकता अनलेस सोशली जब हम इकोनॉमी को हम ठीक ना कर दें। चलिए हम बात करते हैं आगे। बहुत से देशों के संविधान जैसे भारत भी है, इसमें ये कहा गया है कि भैया हमने जो बंधुआ मजदूरी है वो ख़त्म कर दी, हमने क्या कर दिया है, हमने ऐसे नियम बना दिए हैं जिसमें मनुष्य का खरीदा बेचा नहीं जा सकता, यानी तस्करी नहीं की जा सकती। लेकिन अगर हम देखें हमारे संविधान में ये भी कहा गया है कि भाई किसी भी व्यक्ति से ज़बरदस्ती कोई काम नहीं लिया जा सकता, ये गैर कानूनी है, ना केवल भारत में बल्कि विश्व के बहुत सारे देशों में। किंतु आज भी अगर हम देखें तो बहुत सारे ऐसे आर्थिक जीवन अपना जीते हैं जो कि बुनियादी पैसे भी नहीं कमा पाते और इसी वजह से वो मजदूरी करते हैं और मजदूरी करने की वजह से जो भी उनके मालिक होते हैं वो उनकी बेगारी का बहुत फ़ायदा उठाते हैं, उनसे बहुत ज़्यादा काम करवाते हैं और अगर वो इस बात का विरोध करते हैं तो उन्हें कार्यस्थल से निकाल दिया जाता है। तो हम देखते हैं कार्यस्थल पर कई बार जाति जाति से संबंधित कई बार भेदभाव होता है। कई बार हम देखते हैं कई ऐसे हमें कार्यस्थल मिलेंगे जो कि वहाँ पर आपको सिर्फ उस धर्म से संबंधित लोग ही कार्य करते हुए मिलेंगे। तो हम ये चीज़ भी यहाँ पर नोट करते हैं। इसके अलावा लास्की है, इनका कहना है कि जिस समाज में बहुत ज़्यादा असमानता है वहाँ पर कोई भी व्यक्ति स्वतंत्रता की बात उठाएगा तो शक्तिशाली जो लोग होंगे वो उसका हमेशा विरोध करेंगे। लास्की ने बहुत अच्छी बात करी है कि जिस समाज में असमानता है वहाँ पर अगर कोई भी स्वतंत्रता की मांग उठाएगा तो शक्तिशाली हमेशा क्या करेगा, उसका विरोध करेगा। इसीलिए शोषण को रोकने के लिए सामाजिक क्या है, समानता अगर हमें लानी है तो इकोनॉमी के रूप से भी सबको एक बराबर करना होगा, ताकि आज हम देखें महिलाओं का कार्यस्थल पर बहुत ज़्यादा शोषण होता है। क्यों? उन्हें एक वस्तु के रूप में प्रस्तुत किया जाता है तो भाई उनका बहुत हद तक शोषण किया जाता है। हम ये भी देखें लैंगिक भेदभाव किया जाता है बहुत हद तक, हम ये भी देखते हैं। तो ये सब कब ख़त्म होगा? जब आर्थिक रूप से सभी लोग समान होंगे, तभी हम सामाजिक भेदभाव जो है वो पूरी तरीके से हम ख़त्म कर पाएंगे। अगला है आर्थिक समानता के बगैर कानूनी जो समानता हम कहते हैं इसका कोई मोल नहीं है। इसके बारे में बात करेंगे, क्योंकि अगर हम बात करते हैं equality before law is not much meaningful what economic equality, यानी अगर हम देखें तो अगर लोगों के पास में, जैसे फॉर एग्जांपल कानून की बात तो मैंने स्टार्टिंग में भी करी थी जब मैं इस वाले नए टॉपिक्स को आपको इसी वीडियो में पढ़ा रहा था, कि अगर हम देखें हमने समाज में ये तो कह दिया कि भाई कानून के समक्ष समानता है, किसी भी व्यक्ति से किसी भी प्रकार का कोई भी कानूनी रूप से भेदभाव नहीं होगा।
तो स्टूडेंट्स कानून
यहाँ पर आप ये समझिए कि अगर कोई भी व्यक्ति कानून से ऊपर नहीं है, हम ये बात कहते हैं कानून के से ऊपर कोई भी नहीं है, लेकिन इसकी कहने से क्या होगा? आज हम देखें तो न्याय व्यवस्था में जो अदालती फीस है वो बहुत ज़्यादा होती है, चतुर वकीलों की फीस बहुत ज़्यादा होती है, और इसकी वजह से जो गरीब, जो पिछड़े वर्ग के लोग हैं वो कभी भी अच्छे वकील हायर नहीं कर पाते, और कोर्ट कचहरी में अगर वो रोज़ रोज़ चक्कर कटेंगे तो भाई उनके बच्चे जो है वो क्या खाना खाएंगे। इसीलिए अगर हम देखें तो कानूनी रूप से अगर हम ये चीज़ देखने की कोशिश करें तो जो अमीर लोग हैं वो क्या करते हैं, चतुर वकील को हायर कर लेते हैं और उसके बाद में अन्याय को भी न्याय में जो बदल देते हैं, और जो गरीब है वो कोर्ट कचहरी के चक्कर में नहीं फंसना चाहता, इस वजह से उसे क्या करता है, वो अपना केस ऐसे ही वापस ले लेता है। तो हम ये क्या देखते हैं, आर्थिक समानता के बिना कोई कानूनी समानता के बगैर का कोई मूल्य नहीं है। और इसके साथ साथ गरीब लोगों के लिए कई देशों में ऐसा हमने देखा है कि भाई निःशुल्क कानूनी सलाह की व्यवस्था तो कर दी, पर इसका कोई भी लाभ नहीं है जब तक मनुष्य को उसका लाभ ही ना मिले। इसके साथ साथ अब हम बात करेंगे निष्कर्ष की। सो स्टूडेंट्स, यहाँ पर अब हम बात करेंगे निष्कर्ष की। तो ऊपर हमने दोनों तरीके की दलीलें पढ़ी, हमने ये भी पढ़ा कि भाई समानता और स्वतंत्रता एक दूसरे से विरोधी हैं, और हमने ये भी पढ़ा समानता और स्वतंत्रता एक दूसरे से पूरक हैं। तो दोनों में हमें कुछ चीज़ें कॉमन क्या दिखाई देती है, उसमें यही दिखाई देती है कि भाई समानता के बगैर स्वतंत्रता का कोई मूल्य नहीं है। यहाँ पर एक पोलार्ड नाम के एक आपके प्रोफेसर हैं, वो क्या कहते हैं, वो कहते हैं कि स्वतंत्रता की समस्या का एक ही समाधान है कि भैया जब समानता हमारे सामने आएगी, समानता का विस्तार होगा, तभी स्वतंत्रता कायम की जा सकती है। अगर हम बात करें सभी अगर ज़्यादातर देशों में हम एक चीज़ देखते हैं कि कुछ ना कुछ विषमता होती है, कुछ ना कुछ उस देश के अंदर क्या होते हैं कि भाई भेदभाव होता है। अगर हम उस भेदभाव को समाप्त करना चाहते हैं, चाहे वो नस्ल से संबंधित है, चाहे वो मज़हब से संबंधित है, तो ये सब भेदभाव सिर्फ हम स्वतंत्रता देख के नहीं ख़त्म कर सकते। हमें लोगों को क्या करना होगा, आर्थिक और सामाजिक रूप से समान बनाना होगा, तभी हम समाज में मौजूद समस्या, जितनी भी समस्याएं उन सबको सॉल्व कर सकते हैं। इसके साथ साथ जो जॉन रॉल्स ने अपनी जो बुक लिखी थी अ थ्योरी ऑफ जस्टिस, जिसे थ्योरी ऑफ जस्टिस कहा जाता है, यानी सच में न्याय का एक सिद्धांत है और ये आधुनिक समय में न्याय का सबसे बेस्ट सिद्धांत में से एक है, आपके एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट है। इसकी वीडियो आप लोगों के लिए अपलोड हो चुकी है, अगर आप लोगों ने नहीं देखी है तो आप देख सकते हैं। तो इन्होंने भी समाज में न्यायपूर्ण बंटवारे की बात करी थी, कहा था कि जब तक समाज का जो वो वंचित वर्ग है उसके लिए हम कुछ नहीं करेंगे तब तक समाज में समानता, न्याय, स्वतंत्रता इन सब का कोई फ़ायदा नहीं है। तो इसीलिए हमें समाज के वंचित वर्गों को प्राथमिकता दी जानी चाहिए, उन सभी के लिए हमें कुछ ना कुछ अवश्य करना चाहिए। सो गाइस, यही थी आप सभी के लिए वीडियो। मुझे ऐसा लगता है कि आज के इस नई वीडियो से आप लोगों को बहुत वैल्यू मिली होगी और आप इसी प्रकार के इंटरेस्टिंग वीडियोस पाने के लिए आप हमारी वीडियो को लाइक करेंगे, अधिक से अधिक मित्रों तक शेयर करेंगे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करेंगे। चलिए गाइस, मिलता हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।